गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में वर्धन वंश या फिर पुष्यभूति वंश के बारे में जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं, जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आप लोगों को नए नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके और आप एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं वर्धन वंश या फिर पुष्यभूति वंश। दिल्ली और पंजाब के भूभाग पर स्थित श्रीकंठ नामक प्राचीन जनपद का एक भाग थानेश्वर था, जहाँ पुष्यभूति नामक व्यक्ति ने पुष्यभूति राजवंश की स्थापना छठी शताब्दी ईस्वी के प्रारंभ में की। इस राजवंश को वर्धन राजवंश के नाम से जाना जाता है। वर्तमान समय में थानेश्वर हरियाणा के करनाल जिले में स्थित है। प्रभाकरवर्धन इस वंश की स्वतंत्रता का जन्मदाता था। इसने परम भट्टारक एवं महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। प्रभाकरवर्धन की पुत्री राज्यश्री का विवाह कन्नौज के मौखरि नरेश गृहवर्मा के साथ संपन्न हुआ। प्रभाकरवर्धन के शासनकाल में हूणों ने लगभग 604 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया। प्रभाकरवर्धन ने हूणों का दमन करने के लिए अपने पुत्रों राज्यवर्धन और हर्षवर्धन को एक बड़ी सेना के साथ भेजा था। उन्होंने हूणों को परास्त किया था। हर्षचरित से पता चलता है कि जब प्रभाकरवर्धन के पुत्र राज्यवर्धन और हर्षवर्धन हूणों का सामना करने के लिए गए, तभी कुरंगक नामक दूत ने प्रभाकरवर्धन की बीमारी की सूचना दोनों भाइयों को दी। हर्षवर्धन वापस लौट आया, परंतु पिता प्रभाकरवर्धन की मृत्यु हो गई और रानी यशोमती पति के साथ सती हो गई। राज्यश्री के संवादक नामक दूत ने सूचित किया कि मालवा के शासक देवगुप्त ने गृहवर्मा का वध कर राज्यश्री को कैद कर लिया है। राज्यवर्धन सेना लेकर कन्नौज गया और उसने देवगुप्त का वध कर दिया, किंतु गौड़ नरेश शशांक के षड्यंत्र से वह स्वयं भी मारा गया। कुंतल नामक अश्वारोही ने यह सूचना हर्षवर्धन को थानेश्वर में दी। राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद 606 ईस्वी में हर्षवर्धन 16 वर्ष की आयु में थानेश्वर के राज सिंहासन पर आसीन हुआ। अब देखिए पढ़ते हैं हर्षवर्धन, जो 606 से छह ईस्वी तक शासक रहा। हर्षवर्धन का जन्म पाँच सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। वह प्रभाकरवर्धन का छोटा पुत्र था। उस बड़े भाई राज्यवर्धन पर भी की मृत्यु के बाद हर्षवर्धन थानेश्वर के राज सिंहासन पर आसीन हुआ। राज्यारोहण के समय हर्ष के सम्मुख दो प्रमुख तात्कालिक समस्याएं थी। क्या क्या? गौड़ नरेश शशांक को मारकर बड़े भाई राज्यवर्धन की हत्या का बदला लेना, अपनी बहन राज्यश्री को ढूंढ लेना। ठीक है, गौड़ नरेश शशांक ने हर्षवर्धन के कन्नौज आगमन की सूचना से बिना युद्ध किए ही कन्नौज खाली कर दिया। कन्नौज के मंत्रियों ने हर्ष से कन्नौज के राज सिंहासन पर बैठने का आग्रह किया, किंतु हर्ष ने इसे अस्वीकार कर दिया। हर्ष ने स्वयं को राजपुत्र कहा और राज्यश्री को ही कन्नौज की शासिका बनाया। राज्यश्री कौन थी? हर्षवर्धन की बहन थी, ठीक है। चीनी स्रोतों से पता चलता है कि हर्ष एवं राज्यश्री साथ साथ कन्नौज के सिंहासन पर बैठते थे। हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित कर ली थी ताकि वह राज्यश्री को प्रशासनिक कार्यों में पूरी तरह से सहायता दे सके। हर्षवर्धन ने कामरूप शासक भास्कर वर्मा से संधि करने के बाद गौड़ शासक शशांक के विरुद्ध एक बड़ी सेना भेजी और उसे परास्त किया। दक्षिण में उसकी सेनाओं को 620 ईस्वी में चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय ने नर्मदा के तट से पीछे खदेड़ दिया था। हर्षवर्धन अपने 40 वर्ष के लंबे शासनकाल में निरंतर युद्धों में संलग्न रहा। उसके द्वारा अंतिम युद्ध छह ईस्वी में गंजाम में लड़ने का उल्लेख मिलता है। हर्षवर्धन ने एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी, जिसकी सीमाएँ हिमाच्छादित पर्वतों तक, दक्षिण में नर्मदा नदी के तट तक, पूर्व में गंजाम तथा पश्चिम में बल्लभी तक विस्तृत थी। उसके इस विशाल साम्राज्य की राजधानी कन्नौज थी। हर्षवर्धन एक उच्च कोटि का कवि भी था। उसने संस्कृत में नागानंद, रत्नावली तथा प्रियदर्शिका नामक नाटकों की रचना की थी। इस काल में मथुरा सूती वस्त्रों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध था। हर्षवर्धन शिव और सूर्य की उपासना के साथ साथ बुद्ध की उपासना भी करता था। कालांतर में उसका झुकाव महायान बौद्ध धर्म की ओर अधिक हो गया था। हर्षवर्धन ने अपने राज दरबार में कादंबरी और हर्षचरित के रचयिता बाणभट्ट, सुभाषितवली के रचयिता मयूर और चीनी यात्री वेनसांग को आश्रय प्रदान किया था। हर्षवर्धन की मृत्यु छह ईस्वी में हुई थी। चूँकि वह निसंतान था, अतः उसकी मृत्यु के साथ ही पुष्यभूति वंश का अंत हो गया था। बाणभट्ट के अनुसार भंडी हर्षवर्धन का प्रधानमंत्री था। अवन्ति हर्षवर्धन का प्रधानमंत्री था। बाणभट्ट तो बोलते हैं कि जो भंडी नामक व्यक्ति है वह है हर्षवर्धन का प्रधानमंत्री था, लेकिन कई लोग ऐसे भी कहते हैं कि अवन्ति है वह हर्षवर्धन का प्रधानमंत्री था। सिंह सिंहानंद हर्षवर्धन का सेनापति था। हर्ष की मृत्यु के बाद मगध में आदित्यसेन ने पुनः गुप्त वंश के राज्य की स्थापना की थी। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने हर्षवर्धन के बारे में जानकारी प्राप्त की, अर्थात वर्धन वंश के बारे में हमने अच्छे से पढ़ा और इसी प्रकार से आपको और भी video YouTube channel India old age पे मिलेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।